Hello, welcome to my channel. And today's my topic is कि हम जिस तरह अपनी सेहत सुधारने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें करते हैं, उसी तरह हमारे दिमाग की जो सेहत है वो भी ठीक होनी चाहिए। तो दिमाग की सेहत को दुरुस्त रखने के लिए फल, सब्जियां ये बहुत कारगर हैं। तो फल सब्जियों के इस्तेमाल से शरीर को ही नहीं दिमाग को भी बड़ा फ़ायदा होता है। तो अभी जो लेटेस्ट स्टडी है उसके मुताबिक जो लोग भरपूर बहुत सारे फल और बहुत सारी हरी सब्जियां खाते हैं उनकी बड़ी उम्र में भी दिमाग से जुड़ी बीमारियां जैसे अल्जाइमर, डिमेंशिया का खतरा कम रहता है। अमेरिका के Harvard T H Chan school of public health के जो रिसर्चर्स हैं उनके अकॉर्डिंग एट ट्वेंटी एट थाउजेंड मेल्स पर दो दशक तक किए गए एक स्टडी के बाद यह यह इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि जो स्टडी की जो स्टार्टिंग की गई थी उस समय सभी जितने भी लोग थे वो औसतन 51 इयर्स के थे और विभिन्न सवालों के ज़रिए उनकी यादाश्त और समझ का आकलन किया गया कि उनकी यादाश्त कैसी है और वो कितना समझ रहे हैं। तो संतरे के जूस का सेवन करने वाले पुरुषों में दिमागी बीमारियों की आशंका सबसे कम पाई गई। तो वैज्ञानिकों ने फलों के जूस में पाई जाने वाली कैलोरी को ध्यान में रखते हुए रोज़ाना सीमित मात्रा में ही इनके सेवन की सलाह दी। तो इसीलिए फ्रूट्स खाइए और अगर आप बहुत ज़्यादा एज के हैं तो संतरे ज़रूर खाइए, ये आपको काफ़ी फ़ायदा देंगे। तो फल सब्जियां खाते रहिए और अपने सेहत को सुधारिए और ये खाली आपकी सेहत को ही नहीं आपके दिमाग को भी सुधारेगी। और कहते हैं ना कि जब ज़्यादा उम्र हो जाती है तो कुछ बीमारियां जैसे अल्जाइमर और डिमेंशिया होती हैं, पर ये उन लोगों के लिए नहीं होती जो फल और सब्जियां अच्छे से खाते हैं। इसीलिए किसी भी चीज़ को इग्नोर मत कीजिए, जैसे आप पहले से खा रहे थे वैसे ही खाइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। मेरे आने वाली वीडियोस के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशंस आ सके, सबसे पहले आएँ। और अगर सीक्वेंस में सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया अभी तक तो। इस बटन को प्रेस करने से चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद।